दिना 24 फरवरी 2023 को जन्बत प्रयाग राज के थाना धूमन गन छेतर के जहनती पुर्व में शिरी उमेश पाल और उनके दो सुरक्षा कर्मी के ऊपर जानलेवा हमला की घटना कारिद की गई थी इस घटना में शिरी उमेश पाल एवं एक सुरक्षा कर्मी की दुखत मृत्य हुई एवं एक सुरक्षा कर्मी का इलाज चल रहा है जिनके कंडिशन अभी प्रिटिकल है इस घटना के संबंद में 24 बटा 25 की रातरी और 25 की सुभा शिरी उमेश पाल की पत्नी के द्वारा मुकदमा पंजी कृत कराया गया धारा 147, 148, 144, 302, 307, 506, 34, भादवी, विसकोटक पतार्थ अधिनेयों की धारा 3, 117 CLA Act के अंतरगत इस मुकदमे में माफिया अतीक एहमद, माफिया की पत्नी शाइस्ता परवी, माफिया का भाई अश्रफ, एवम इनके अन्य पुत्र, ये साजिश करता के रूप में नामज़त है एवम माफिया अतीक एहमद का एक पुत्र एवम दो नामजद इनके साथी वा नौ अन्य अग्याद साथी के विरुद मुकदमा पंजिकृत किया गया है इस मुकदमे में जन्पत प्रयागराज की पुलिस की दस्टी में इसमें इन अपराधियों के ढूंडने तलाशने और इनके विरुद कठोर्तम का रही करने के लिए इस समय जगे जगे दबिश दे रही हैं लोगों से कूश्टाज कर रही है और आज पुलिस कमिशनर जन्प को आश्वस्त करना चाहता हूं कि इस जगन्य कांड में इस दुखत कांड में जो भी माफिया और माफिया के साथ ही समलित हैं उनके विरुद पुलिस की कठोर्तम कारवाही अमल में लाई जाएगी जो की भरिश के लिए एक नजीर बनेगी